हेलो फ्रेंट्स मी विशाखा, ग्लोबल ओंलेन मरेठे मदे अपला सर्वांचा स्वागता है अचा सेशन मदे अपलेला महाराष्ट सेट 2022 साथी पेपर दोन अर्थ शास्त्र, यूनीट आहे माक्रेकोनामिक्स, जाला समगर अर्थ शास्त्र मनतो अणि टोपिक आहे कैंशियन थेरी ओफ इम्पोलिमेंट, रोजगराचा कैंशियन सिद्धांत असापन मनतो तो अपलेला बगाएचा है सेशन स्टाट करने पुरी एक इंपोर्टन सुचिना कि मास संध्या आहे ता स्टूडन साथी सब्सक्विस मार्च लगावनारी सेट एकजाम आए ताए एकजाम करता है त्याँ चाहे है मैं एक स्पेशल कोर्स गीवना लेग पेपट्टु एकडुआमिक्स साथी 50 टेस्ट असना है तो पूर्ण पने पकेज, फुल अफ पकेज तुमाला मेरता है या फुल कोर्स मदे जैसा मदे तुम्ही दोनी ही यूनिट मुझे दोनी ही पेपर सा अब्यास तुम्ही ये चा मदे कवलू शकता पेपर टू आणी पेपर वन संपुल नाप्वय ये सकpoke मा वली नोट्स मेला रहा है 10 तुमाले ये चा मदे मिला कहिए तुम्ही तुम्ही ये एकजाम चाना तो मला या कोर्ष मदे मेना रहे एक्सेस मेना रहे ठीक है या कोर्ष रिफीस आए 10,000 रुपीज ठीक है सदे दला में 45% डिसकाउंट प्रोवाइड करता हो डिसकाउंट अंद तची फीस होता है पास हजार पास्चे रुपीज एकड़े देले ले वाटसप नमबर जो तुम बैच मंडे पसुन स्टार्ट होती है मंचा अपने कर दों दिवस आए रजिस्टेशन साथी रजिस्टेशन के लना था तुम्ही लगे चास नवीन बैच मदे सामिल हो शकता चीके काही लेक्चर्स दे तुमारा फ्री आफ कॉस्ट मिता है तानी काही लेक्चर्स अपले ज तीन स्टेप्स मदे तुम्ही आप्लिकेशन यूज करायला स्टार्ट करू शकता फक्त तुम्हाला प्लेस्टर रोन अप्लिकेशन डाउन रोड कराईचा है लॉग इन करता ने तुम्हे डिटेल्स बरून तुम्हे कैटेगरी जी आहे MSSET पेपर दोन इकरोमिक्स ती सिल जी क्लासिकल एकनोमिक्स बाउट पूट फंचे प्लासिकल ने उफ आउंट पूट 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 श कहाँ सांग अप्लाउन बैल्यां थैपुल्यमेंट बदल तेबगीया स्वताः तैचा demand तयार करतास तो According to him, demand creates its own supply तैचा vice versa, demand जे आहे, मागने जे आहे ती स्वता स्वताः चाज पुरावठा तयार करतास तो नाकि पुरावठा मागनी तयार करतास तो तहे तैनी मानलेला है, ते पूरूव कसे करता है पुड़े बगाईचा है, ही क्रिटिसाइज पीगुउस वर्जिन दाग, small reduction in wages will bring full employment, याननी काय संग लेला है कि पीगुउस जे small reduction wages मदे, salary मदे small reduction करना, मजे कमी करना, हे full employment, ग्यों नेल कि मुँआ full employment है अपलेला दिस सेल, याचा हुर क्रिटिसाइज के लेला है, according to Keynes, reduction in wages leads to fall in demand, आता यानचा मते, Keynes चा मते, जे wages मदे आपन कमी करतो, कि मां reduction करतो, तयाचा मुझे demand मदे, मागनी मदे fall होतो, मागनी कमी होते, and hence the problem of deficient demand arise, इमाचा मुझे का होता, मागनी ची deficient demand arise होते, कमी मागनी ची समस्या निर्मान होते, तहे Keynes थेरी नी सांगित लेला है, कि माचा मते दोन तैचारले जर दोश काड़ ले, तरहे थेरी जा है, ता लागू होँ शकता, तहन्नी प्रूव कसे के लेला है, कि माचा मनता पुड़े बगूया, Keynes थेरी of income and employment, Keynes थेरी आहे, income and employment, नाकि output and employment, During the period 1929 and 1933, created the problem of unemployment, कुटला पिरेड मदे 21-21, 21-23 मदे unemployment, मजे बे रोजगारी जी problem सुरू जाला, ओके हाँ problems आहे, तो सुरू जाला होता, Book General Theory of Employment, interest and money, तहेंचा ये Book चा नाव आहे, जाचा मते तैने ही थेरी मांड लियो थी, income and employment, General Theory of Employment, interest and money, ओके, हे Book चा नाव आहे, Full Employment is not a General Feature of Economy, आता हे, जे Full Employment Feature जे दिलिला है, ते normally कुटला ही एकोनोमी सा, Feature नस्त कि मात ती दिसुनेत नहीं, Full Employment is a Special Case, Full Employment का शिया है, Special Case है, कारण वर्तिय अपन बगित लेगी, हे एक General Feature नहीं है, प्रत्यक एकोनोमी मदे अपलेला है, बगायला भीटत नहीं, ओके, इस Short Run Employment Depends on Effective Demand, and not on Flexibility of Wages and Price, तो याँचा मते, Short Run मदे Employment कशा वर डिपेंड आसे, तो Effective Demand वर डिपेंड आसे, नाकी Wedges कीमा Prices वर में, जे Salary कीमा किम्ती वर ती आवुलंबुन नस्ते, The Employment Exist in Short Run is due to Lack of Deficiency of Effective Demand, and not of Frictional Unemployment, तर बेरोजगारी जे आहे, तो Short Run मदे कशा मोणे दिशते, अपलेलाथ Deficiency of Effective Demand, तांगली Demand जे आहे, Effective Demand जे आहे, ती ती ते नस्ते आमोणे आपलेला बेरोजगारी दिशते, बाकी चा गोश्टी ताला कुटला ही फरक पड़ू देत नाहीत, ओकें, केंसे एन थेरी ने है आपलेला सांगित लेला है, केंस थेरी आफ इंकम एंप्लाइमेंट, आजुन पोइंट्स काया है ते चमदे, दे एकोनमी विल बी इन एक्वेबिलिरियम वेर इफेक्टिव दिमांड इक्वल तो लेवल अफ इंकम, नाशनल इंकम, जेवा नाशनल इंकम आणी दिमांड ही इक्वल असेल, ते वेड़ेस थे एक्वेबिलिरियम अपलाला मिलना रहें, कदी, इफेक्टिव इथे लिवीआपन, इफेक्टिव दिमांड is equal to नाशनल इंकम, ओकी, हेजवा बरभर असेल, तेवा अपलाला एक्वेबिलिरियम मिलना रहें, The level of employment depends on the level of effective demand अनि level of employment कशियासना रहे तर्थी demand कशिया है, effective demand कशिया है तर्चा वर्ती आवलम बुनासना रहे According to Keynes, in short term, equilibrium aqueous where aggregate demand become equal to the aggregate supply and this situation in term of effective demand तर्थी अबड़े वड़ा पन effective demand, effective demand वापरता है अबड़े वड़े वड़े अपन effective demand में जे काई तर aggregate demand becomes equal to aggregate supply जे वड़ा demand आए तर्थी supply होता है अशा वर्यस तर्थी demand कशिया असना रहे effective demand मोनून market मदे असना रहे Okay Effective demand बदल काई काई सांगता ही लता अपले ला Keynes borrow concept of effective demand from Malthus Keynes नी हीजी concept आए effective demand ची तर्थी कोना कोड़ूंग इतली लिया है Malthus या economics कोड़ूंग इतली लिया है Keynes has used two key terms Key terms दोन आपले लिया है कुटला Namely aggregate demand price and aggregate supply price Okay Aggregate demand and aggregate supply price For determining effective demand Effective demand साटी Effective demand is equal to national income National income is equal to national output Effective demand means Total demand for goods and services At the various level of employment Effective demand कर दिया सते जवा total demand ची आए Goods and services ची ती Various level वर्चा employment ची तला आपन effective demand बनतो इजी demand आए ती कोणा बदल साले ले Employment चा क्योंग वर्कर्स ची Demand बदल साले ले In two sectors, economy aggregate demands Is sum of the consumption expenditure And investment expenditure The aggregate demand ला काय मंटले लाई थे Sum of Sum of कशल चा Consumption expenditure मंजे काय मंटले तला Consume expenditure and investment expenditure गुंतावनु खरच किमवां consumption खरच या सगची total जया है तला आपन Economy मदे aggregate demand असमान तो Aggregate demand is equal to Consumption expenditure, investment expenditure है अपला एक formula Aggregate demand काणने चाओ Aggregate supply is equal to the sum of Consumption expenditure and saving अथा aggregate supply मंट जय का है Aggregate demand अपले लाई समझला Consumption expenditure and investment लाई तर दूसरी कडे Supply मेंट जय कंजमशन expenditure Plus saving या दोनी चे total मंजे Aggregate supply महीं आचा formula का standard अपले लाई Aggregate supply is equal to C plus S ओके आचा formula लाई लेचा Effective demand In this economy Equibularium will be achieved Where आते हाँ Equibularium अपले लाई कूटे मीडा राई Asas A Asas तर जब अपले लाई Equibularium point में मंजे C I Plus C plus I Is equal to C Plus S Okay Effective demand Is a demand At the level of output Where Producer Do not have the tendency To divert Effective demand Is demand At the level of output Output चा level लाई डिमांड जया है Where production Do not have the tendency To divert मंजे इते कुटले ही Procedure आ है Producer आ है तो कुटे ही Divert होने ची Tendencies आवन हसल ते वा Effective demand हो शकते ACC to Cain's Level of Employment Determined by ED Okay Effective demand Aggregate supply price का आया है ते आता पलेला बागेचा है Aggregate supply Aggregate supply price Is a total amount of money Which all the firms In the economy Taken together Must expect to receive From the sell of the output Produced By given number of Labour employed जेवडे काई workers आहे Labour employed आहे तेंचा कड़ूंचे Production होता है Output होता है ते तून ते सेल कड़ूंचे अपलेड़ आमाउंट येता है तेला आपन काई मनना रहा है Aggregate supply price Okay Total amount Total amount ला मनना रहा हूं नंतर Aggregate supply price Will rise As more Labour is employed To produce goods and services Aggregate supply price वाडे है कदी जेवा Labour अपन वाड़ हूं अनि production जेवा Goods and services से production देखिल वाड़ हूं तेवा आप वापस Aggregate supply price देखिल वाडना रहा है Okay Aggregate demand price काया है Aggregate demand price At any level of employment Is the amount of total price Which all firms in economy Actually expect to receive From the sale of output produce By a given number of men employed Okay जेका receive होना रहा है आप ला कडे Output sale करून कशा मदे कशाची total Total amount of price Of all firms सगला firms च्री Okay इते सगले firms आपन गित लेले Receive from the sale of output Last सेचा मदे पन आपन Output produce के लेला है Output तेचा सगा Amount चा समला आपन Aggregate Supplyment उत्तो आणि इते सगले firms चा प्राइस ची total के ले आपलेला aggregate demand price इते मेंडा रहे Aggregate demand price varies At different level of employment इते पन different level Different price आपलेला मेंडा रहे At the different levels of employment Different income levels Would be generated At the different income level Consumption demand Would be different At the different level of employment Different income levels इते income level बेगड़े आसना रहे प्रत्तेक employment चा ठीका नी Generated at the different income level मुझे ते इंकम सुदा वेगड़े ठीका नी मुझे ते आस लेवल ला वेगड़े लेवल ला तयार होना रहे मत्या मुझे का होना रहे अपला consumption demands रहे ते सुदा वेगड़े बेगड़े लेवल लेवल ला वेगड़े इंकम वेगड़े डिमाड अनी consumption demands पन वेगड़े असना रहे determination of equilibrium level of employment by effective demand अता इथे का आया है इपलेला number of person employed आनी receives मन्जे जेवा अपला कड़े AON2 होते ते आवाईस अपला कड़े receives किती होता अन हे होता ओके मही थे ADAC line जाली होते आपली aggregate demand ओके आनी जब आपन persons वाड़ा होले ते आवा सुधा अपला काई जाला इथे हे सुधा वाड़ ला अनी मग AD1 आपला मिलाला हे AS है aggregate supply EN2 है aggregate supply तो सुधा वाड़ लेला है मैंच आपलेले इथे दिस्ते कि जसे आपन worker वाड़ा होता होता हो तो सा आपलेला supply कि मा aggregate demand बदे सुधा वाड़ बगयला जालेले अपलेला दिस्ते ओनेते ओके या कुरुतिवर ना अपलेला समझ लेला है determination of equilibrium level of employment by effective demand आता है चमदे equilibrium level जा है employment छी तो effective demand नी कशिवाड़ ते बगयाई सा है aggregate supply curve shows the revenue which must be received by the entrepreneurs as to provide employment to given the number of men जेका नंबर आहेत वर्कस्टे तेचा अनुसर अपलेला किती receive आयला पाईजे अमाउंट किती receive आयला पाईजे अग्रिगेट supply किती हायला पाईजे ते अपलेला दिस्त aggregate supply curve shows revenue which entrepreneurs actually expect to receive at the different level of employment वेगविगर लेवलला जेचा अपने आड़ करू तेस अपलेला तेचा तुन मीनारे receive जाहे ते सुधा वेगविगर आसतात है अपलेला supply curve मदे शो होता So long as aggregate demand price exists, aggregate supply price entrepreneurs will go on employing the extra mean जेवा अपलेला aggregate demand price वाड़ वाडवाई चासल तेवा aggregate supply शोब तर्स workers अपलेला ते एक्स्ट्रा आड़ कर अवे लगतिल When ADP aggregate demand price equals to aggregate supply price at particular level of employment After this there will be no profitable to employed men जेवा एका particular level परें ते हे दोनी employment अपलेला चांगला फाइदा देतिल तेचा नंतर कोनी ही अपलेला employee अपलेला profit देनार नाही Equivalrium level of employment is achieved by the intersection of ADP आनी ASP curve आनी हाँ दोनी चांपलेला अपलेला equilibrium level point मिल्डा रहे बाकी तेचा नंतर जे employee अपना आड़ करू तेचा तना अपलेला कुटला ही फाइदा होनार नाही है Consumption function, consumption function काय सांगता है Consumption function it means a functional relationship between total consumption and total disposable income तो हे consumption function, total consumption आनी total disposable income या दोनी मदला relationship सांगता तर इते C is equal to F in bracket Y C मैंजे consumption dependent आनी Y मैंजे income independent हे दोन वेरियेवल सा relation जया है ते सांगता consumption function Average propensity to consume आता काया है average propensity to consume काया है APC is the ratio of amount of consumption to the total income हाँ ratio आहे, कसा चांगता Consumption चांगता Total income ची Consumption is a propensity positively related with income कसा है consumption चाहे ते Income सोबद कसा related है तर positively As income increase, APC falls काय सांगता है Income जसा वाडता, तस APC fall होता Average propensity to consume चाहे ती fall होते APC is equal to C divided by Y Okay Marginal propensity to consume काया है MPC is a ratio of change in consumption to the change in income Change बदला है Last जो होता तो ratio होता Consumption आनी income मदला तर हाज हो आहे तो change आहे consumption आनी income मदला Okay MPC is constant at a level of income Income level आहा constant आस तो MPC is equal to delta means change is C divided by change in income Okay Average propensity to save Average propensity to save काया है APS is the proportion of disposable income that is saved Disposible income का कुटला जै save हो शक्ता है Saving is positively related विते income Always saving कासा हसना रहे Positively related हसना रहे income So but As income increases तसे income increase वा होई तसे APS सोदा increase होना रहे मैंजे of course saving सोदा थिते वाडना रहे मैं अचा formula का आसना रहे APS Average propensity to save is equal to S divided by Y Okay APS is equal to 1 minus APC Okay Marginal propensity to save वाता Marginal propensity to save कास ना रहे MPS is a change in saving induced by a change in disposable income Income अनि saving मदला change दर्शों ना रहे कारण आपन last one marginal propensity to consume ची बगितल होते ते चा मदे आपन change बगितल होता है ते इते पन changes बगैसा है Change in saving induced by a change in disposable income MPS is a constant at a level of income हाजो आहे तो income level हा constant आस तो As income increase, APS increase APS सुधा इते वाड़ना रहे Average propensity to marginal propensity to save सुधा इते increase होना रहे और यहा formula कासना रहे रहे MPS is equal to 1 minus MPC Marginal propensity to consume MPS काड़ना साथी अपलेला Marginal, 1 minus marginal propensity to consume काड़ा बलागना रहे आनि MPS काड़ना रहे Delta Change in saving upon change in income Since the additional income is either consume or save The sum of MPC and MPS is equal to 1 जेवा additional income तेचा माँदे होईल Consume होईल कि माँदे save होईल तेवा marginal propensity to consume and marginal propensity to save is equal to 1 यह दोनी कर्षा आसना रहे Equal to 1 आसना रहे माँचे इते वागा MPS plus MPS is equal to 1 यह आसना रहे marginal propensity to save ओके आते इते अपलेल एक table दिसता है जेचा माँदे अपलेला एकच मुझे income, consumption and savings बदल माँदे दिलीले आनि तेचा नंतर है सग्रेज आपले Calculation है APC, Average Propensity to Consume Marginal Propensity to Consume Average Propensity to Save जेचा माँदे अपलेल परपंसिटी तेचा माँदे दिलीले तेचा answers कर्षा लेले अपलेले चार्ट माँदे दाखुले ताता इतेचा सांगेले income 0 असता ना Consume Capacity अपली पन्नास असते Savings कशेओ नारे minus 50 बदल जा इतेचा अपले लोन ग्योन कदा चित जगना रहे में इते का अए नारे APC का हसनारे Calculation निकी माँदेचा सुत्रा नुसार जर्बग इतला अपन तरका अंसर नारे अपला C अपन Y इस इक्वल टू Infinite इते का इस नाही है इते पन Infinite और इकड़े पन 0 जेवा income अपला 100 असना रहे तेवा consumption अपला 215 होईल और minus 15 अपली Savings असना रहे APC कीते असना रहे 1.25 MPC कीते असना रहे 0.75 MPS कीते असना रहे Savings माइनस 25 आणि MPS कीते असना रहे 0.25 नंतर एक वेल आशी है ते जिते income 200 है ता आणि consumption पन 200 है ता मझे बरोबर लेवल ले अपला इथे एता आणि मग savings कीते होते 0 होते सुर्वातीला निगेटिव मधे होते कारण आपन consumption जास्तो तान income कमी होते मगी ते 0 savings धाला वरती APC 1 आला जे आपन बगीतला होते तेचा नंतर MPC 0.75 APS 0 MPS 0.25 आला आणि तेचा नंतर आशी है एक लेवल लेते जेवा income 300 होते तेवा consumption अपला 255 होते माँ थोड़ी कुटे तरी saving होया लागते 25% कि माँ 25 माँ APC 0.92 MPC 0.75 आणि APS सुद्दा जो आए तो 0.08 एतो आणि 0.25 MPS होते आणि माँ नंतर आणि फोजेटिव रिजल्ट में आया लागतो कि income 400 जाला नंतर consumption अपला 255 होता माँ इथे savings अपली वाड़ते जसे कि income वाड़ला ते सेविंग सुद्दा वाड़ते consumption सुद्दा अपला बदलत रहता आणि माँ जे आपला बगितले होते अपन points ते सुदा कवर होता जमदे ताश अप्रकरे जे अपला income आए तेचा वाती है सगे points अपला डिपेंड आए जे आपन सुरुवादे ला बगितला होता consumption थेरी consumption थेरी ने केंश ची output अने income सरी income अन employment थेरी जे आए ते ये चे मदे अपलाला समझोने ते ओके जसे income वाड़ते तस ये आए सगे रेशियों मदे सुधा बदल होता आणि कुटला रेशियों मदे कसा बदल होता ते सुधा आपन बगितले ला है ताश अप्रकरे आच्चा सेशन मदे आपन बगितले ला है कि केंश ची थेरी आहे output अने employment बदल ची कि माँ income आणि employment ची थेरी आहे ती बगितली तेचा बदल चे मजे कुटला कुटला थेरी वरती तेनी क्रिटिसिजम्स माण ले ला है ते बगितले ताश अन्चा मन्या अनुसार है थेरी कशा लागो होता है कि माँ कुटले assumptions तानना create करावे लागता है हे आपन बगितला तानन्तर थेरी साथी income मदे बदल चाला वरती कुटले अपले points जा है ते change होता कि माँ savings कशे होते तेचा अनन्तर investment कशे होते consumption कशे होते हे सगड़ा आपन बगितलेला है तानेक्स सेशन मदे आपलाला यास उनिट वर्षा नेक्स टॉपिक बगाई साहे अच्चा सेशन साथी धन्यवाद